भाती टीम के ओपनिंग बल्ले बाज रह चुके, लाजण राजबूद ने टीम इंडिया के चीफ कोच पत के लिए अपने दावेदारी पेश की है। भाती टीम के मनेजर रह चुके लाजचन ने आवेदन के आखरी दिन चीफ कोच पत के लिए अप्लिकेशन फाइल किया उनके रेस में शामिल होने से चीफ कोच के पत की रेस और रोमांचक हो गई है लाजचन के अलावा भाती टीम के पूर ओल राउंडर रोबिन सिंग ने भी टीम इंडिया के चीफ कोच पत के लिए अपनी दावेदारी पेश करते हुए आवेदन किया हुआ है बिशिस्याई ने ICC ट्रिकेट वर्लकप 2019 के बाद टीम इंडिया के नए कोच के लिए एग निकाला था खाली में खत्मूए वर्लकप में भाती टीम ने सभी पानल तक का सफ़र टेक किया था जहां उसे नूजिलेंड के हाथों हाथ का सामना करना पड़ा था फिलाज बोर्ड ने रवी शांस्त्री के अध्यक्षता वाले कोचिंग स्टाफ पर कारेकाल वस्टिंडीस दोरे को देखते हुए 45 दिन के लिए बढ़ा दिया था मैं 2019 से लाजचन राजपूत जिंबामबे टीम को कोचिंग दे रहे थे हलाकि राज़ीती दखल अंदाजी की वज़ा से इंटरनेशनल गर्केट काउंसल यानि की ICC ने जिंबामबे क्रिकेट को सस्पेंट कर दिया है लाजचन राजपूत ने टीम इंडिया के चीफ कोच्पत के लिए आवेधन करने की खबर की खुद पूष्टी की है उन्हें विभिन इस तरों पर करीब 20 साल कोचिंग देने का अन्भव है इसके अलावब वो जिंबामबे और अफगानिस्तान जैसे इंटरनेशनल टीमों के कोच भी रह चुके हैं आपको बताते कि महन सिंग धोने की कप्तानी में जब टीम इंडिया ने साल 2007 में ICC का पहला T20 वर्ड कप और फिप साल 2008 में औस्टेलिया के CB सिरीज जीती थी तब राध्पूर टीम के मनेजर थे ऐसे में उनके तावेदारी आने से कपिल देव की अगवाल वाले कमेटी के रहा और चुराती पूर हो गई है